हलो फ्रेंट्स, वेलकम ये ओल इन मैं यूट्यूब चैनल, आज गे इस वीडियो में हम जानेंगे हॉर्मोनल इम्बैलेंस के साइंस जो की महिलाओं में देखे जाते हैं सब्सक्राइब करें शॉर्ट इंजर नामडीज को और बेल के आइकन को क्लिक कर दें लेटेस्ट वीडियो अप्रोच के लिए हॉर्मोन ऐसे तत्व होते हैं हमारे शरीर में जो कि हमारे शरीर को मैनेज करते हैं और शरीर को संतुलिद बनाए रखते हैं पर कई बार इन हॉर्मोन का स्तर अगर हमारे शरीर में कम हो जाता है या फिर बढ़ जाता है तो उस वज़े से हमें बहुत समस्या हैं जिन से महीलाएं गुजरती हैं हॉर्मोनल इंबैलेंस होने पे चलिए जानते हैं पहली चीज जो महीलाओं को नुक्सान पहुचाती है हॉर्मोनल इंबैलेंस से वो है हैवी पीरेट्स अगर महीलाओं के शरीर में हॉर्मोनल इंबैलेंस हो रहा है तो उन्हें पीरेट्स में बहुत जादा दिक्कत होती है कई बार उनका पीरेट्स नहीं आता है और कई ब इंफर्टिलिटी मतलब प्रजणन जमता की कमी जो भी महीलाएं हॉर्मोनल इंबैलेंस से शिकार होती हैं उन महीलाओं को प्रेगनेंट होने में बहुत दिक्त होती है और उन्हें बहुत जादा मैडिसेंस को इस्तमाल करना पड़ता है ताकि उनका हॉर्मोनल बैलेंस हो जा वेट बढ़ता जाता है वो वेट को टॉन कर लेती हैं अयसा होता है एंबैलेंस होने की वजह से तो आप अपने डॉक्टर को तुरंत कंसल्ट करें अगर आपको भी ऐसी समास्या होती है क्योंकि होदि होने से आप बहुत सारे रूगों की शिकार होने लगती हैं चौथा लक्षन जो घॉमोनल इंबैलेंस पर दिखता है वह है डाइजिशन की प्रॉब्लम आप अगर खाना कम भी खाती हैं, तो भी आपको digestion की दिक्कत होने लगती है, आपका खाना digest नहीं हो पाता है पांचवाल अक्षन hormonal imbalance का है, insomnia यानि आपको नीन नहीं आती है, आपको सोने में दिक्कत होती है ये कई बर आपके शरीर में मौझूद हामोन का लेवल कम या जादा होने पे हो जाता है तो अगर आपको भी नीन नाने में दिक्कत होती है, आप दिन बड़ तो बहुत काम करती हैं, पर फिर भी आप सो नहीं पाती हैं तो आप ज़रूर hormonal imbalance के शिकार हैं अगर आप इन में से कोई भी एक लक्षन का सामना कर रही हैं, तो आप तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें कि आपके बॉडी में हॉमोन का imbalance क्यों हो रहा है और आप कैसे उसे ठीक कर सकती हैं हमें पूरी उमिद है कि आपको हमारा इप वीडियोज ज़रूर पसंद आया है ऐसे ही interesting वीडियोज देखने के लिए स्क्रीन पे आरे सजिस्टेड वीडियोज को अभी क्लिक करें थैंक्स फूर वाचिंग, सी यू सून